Hello students, welcome to Sweety PG Adda platform. और आज मैं आप सभी की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेरी को रिजॉल्व करने वाली हूँ, यानी कि यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ BHU यानी कि banaras hindu university के पीजी एडमिशन का, एमए एडमिशन का पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है, पेड सीट का मतलब क्या होता है, फीस कितनी लगने वाली है, Eligibility क्या होता है, किस प्रकार से पूरा एडमिशन का प्रोसेस होता है, सारी चीज़ें एक ही वीडियो के अंतर्गत हम लोग जो है कवर अप करने वाले हैं। So let's start. सबसे पहले अगर आप कंटेंट को देखें तो यहाँ पे आपको पेज नंबर वाइज सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। जो भी चीज़ें आपको जिस भी पेज पे चेक करनी है आप देख सकते हो। ये पहले स्टार्टिंग में पूरा काउंसलिंग कोड और नंबर ऑफ सीट्स के बारे में, जिसके बारे में मैं आपको भी बताऊंगी। Then we have eligibility, then we have group discussion and personal interview. तो BHU में एक नई चीज़ आपको देखने को मिलेगी। कुछ कोर्सेज ऐसे होते हैं जिसके अंतर्गत केवल डायरेक्टली CUET के थ्रू एडमिशन नहीं मिलता है, स्कोर के साथ साथ 20% वेटेज आपकी group discussion and personal interview की भी होती है, लेकिन ये सभी कोर्सेज पे एप्लीकेबल नहीं है। तो आपको अपना कोर्स चेक करना है तो आप बुलेटिन के अंतर्गत चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो वहाँ पे और काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जिसमें आपको डायरेक्टली CUET के स्कोर कार्ड से ही एडमिशन मिल जाएगा। Then you have reservation and other चीज़ जो कि हॉस्टल फैसिलिटीज़ वगैरह होती हैं। चलिए अगर हम बात करें यहाँ से, आप देख भी रहे होंगे हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से शुरू होती है। यहाँ पे आपको अगर पहले दिखाई दे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कोर्स का कोड, कोर्स का नेम, साथ ही साथ यहाँ पे इनटेक। इनटेक का मतलब क्या है यहाँ पे, इनटेक का मतलब क्या है यहाँ पे बेटा, नंबर ऑफ सीट्स। क्या बात है यहाँ पे, सीट्स का, ठीक है। Then you have regular and paid seat. अब ये दो दो डिफ्रेंसिएशन आपको समझने की जरूरत है। ये है रेगुलर कोर्स यानी कि स्वीटी पीजी स्कोर कार्ड के बेसिस पे जिनको एडमिशन मिला है। Then BHU में एक नई चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि आ, कुछ percentage ten percent around admission जो है वो पेड सीट के लिए रखे जाते हैं। मान लो कि थोड़े से मार्जिन से आपका एडमिशन नहीं हुआ, तो ऐसे बच्चों के लिए जो काफ़ी अच्छा स्कोर करते हैं बट कुछ पर्टिकुलर एक आधा नंबर की वजह से एडमिशन नहीं मिल पाता, सो वो एक पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर कोर्स के अंतर्गत पेड सीट भी ले सकते हैं। इसका मतलब जो आपकी पूरी फीस होने वाली है वो रेगुलर बच्चों से थोड़ी सी ज़्यादा आपको पे करनी होगी और इसका structure courses to courses vary करेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि आप तमाम तरीके की तमाम तरीके का फीस स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएगा। चाहे आप एमए हिस्ट्री ऑफ आर्ट्स की बात कर लें, एमए इंडियन फिलोसफी की बात कर लें या फिर एमए फिलोसफी की बात कर लें, सभी में रेगुलर बच्चों का फीस ये रहने वाला है और जो पेड सीट होने वाली है वो ये होने वाली है। और ये सबको नहीं मिलती है, जिनका थोड़ा सा मार्जिन से एडमिशन रह जाता है उन्हीं के लिए ऑप्शन जो है अवेलेबल होता है। चलिए, सो ये सब चीज़ों के लिए दे रखा है, आप देख सकते हो फैकल्टी ऑफ कॉमर्स में भी दिया हुआ है कि बाकी बच्चों को कितना देना है।
एंड सभी कोर्सेज में अगर आप देखें तो ये वाला जो कॉलम है, ये वाला कॉलम आपका सारा का सारा सीट्स का है, ठीक है। तो आप बुलेटिन के अंतर्गत सीट्स को भी जो है यहाँ पे देख सकते हैं। ये आप देख लीजिए फैकल्टी ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत कौन कौन सी सीट्स हैं। Then you have faculty of law, faculty of performing arts, faculty of Sanskrit and Vidya Dharma. Then we have faculty of social sciences. इसमें थोड़ी सी बात कर लेते हैं बिकॉज मेरा सब्जेक्ट है। चलिए, तो आप देखेंगे यहाँ पे अगर हम एम ए इकोनॉमिक्स की बात करें तो एम ए इकोनॉमिक्स में आपका जो टोटल इनटेक है वो आपका 96 है, वो आपका 96 है। और ये बाकी के डिवीजन है कि किस पर्टिकुलर कॉलेज में कितनी सीट्स हैं। Then we have M A in political science जिसमें Total Seats 96 हैं and these are the intake जो कि पर्टिकुलर कॉलेजेस में अवेलेबल हैं। इन सबका जो सम है वो है 96, यानी कि टोटल BHU में 96 सीट्स हैं। रेगुलर बच्चों के लिए इतना फीस होने वाला है और जो पेड सीट देंगे यानी कि जो पैसा देंगे, एक्स्ट्रा फीस देंगे, वो इनका इतना होने वाला है, ठीक है। चलिए, इसी प्रकार से और भी कोर्सेज का आपको देखने को मिलेगा, विजुअल आर्ट्स का देखने को मिलेगा, एग्रीकल्चर, एनवायरनमेंट, मैनेजमेंट, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा Eligibility criteria के बारे में। चलिए, अगर हम Eligibility criteria की बात यहाँ पे करें तो ज़्यादातर तो आप सभी को पता होगा कि मेन Eligibility तो वही होती है कि ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होने चाहिए और अलग-अलग सीट्स जो है रिजर्व होती हैं जो पर्टिकुलर ऑनर्स बैकग्राउंड से हैं और जो नॉन सब्जेक्ट वाले बैकग्राउंड से हैं, लेकिन सभी को एडमिशन मिल जाएगा अगर सभी लोग CUET PG के थ्रू आते हैं, एग्जाम के थ्रू आते हैं। तो CUET पेपर कोड्स आपने पहले भी देखे होंगे, these are the general codes MA के अंतर्गत, और MA in CUET paper code ये है ड्यूरेशन, यानी कि 2 साल की आपकी एमए होती है जिसके अंतर्गत 4 सेमेस्टर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो candidates are advise to read the relaxation and minimum eligibility for S C S T, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि Eligibility में फ़र्क होता है O B, O B C, S C, S T और जनरल में, तो वो आपको पर्टिकुलर अपने कोर्स का जो है चेक करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे एक आधे कोर्स का जो है एग्जाम्पल उठा करके ले लें, अगर हम एक आधे कोर्स का यहाँ पे एग्जाम्पल लें तो हम किसका लेना चाहेंगे, चलिए आगे चलते हैं एक बारी, हम अपने ही सब्जेक्ट का ले लेते हैं। हम्म, ये है एमबीए का, then we have MCom का। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फैकल्टी ऑफ एजुकेशन के बारे में आपको पता होगा कि ये बीएड, एमपीएड वगैरह भी जो है यहाँ पे करवाते हैं। Faculty of Sanskrit and Vidya Dharma, faculty of social sciences, ये रहा।
अगर आप इसको यहाँ पे देखें तो यहाँ पे लिखा है MA economics, MA history, MA political science. अगर हम बात करें पॉलिटिकल साइंस की तो आपका बीए ऑनर्स होना चाहिए, या तो बीए या फिर बीएससी ऑनर्स या फिर बीएससी टेन प्लस टू प्लस थ्री जो भी आपका पैटर्न रहता है, यानी कि ग्रेजुएशन आपकी जो रहती है, कम से कम आपका जो परसेंटेज होना चाहिए वो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट बेसिस पे फिफ्टी परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए। और कम से कम वो सब्जेक्ट आपने पास मतलब पासिंग मार्क्स उसके अंतर्गत होने चाहिए अगर आपने वो सब्जेक्ट ग्रेजुएशन के अंतर्गत पढ़ा है। और डिग्री है, मार्कशीट है, candidate must have studied political science in all three years at under graduate level. मान लो आप बीए से हो, बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स से हो, तो आपने पर्टिकुलर पॉलिटिकल साइंस को तीनों साल पढ़ा हो, ऐसा नहीं कि बीच में आपने कोर्स को स्विच कर लिया, ठीक है। उसके बाद जो नॉन बैकग्राउंड वाले बच्चे हैं जिन्होंने पॉलिटिकल साइंस नहीं भी किया है वो भी जो है टेस्ट दे करके एडमिशन दे सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे साइकोलॉजी का लिखा हुआ है, आप देख सकते हो कि नॉन साइकोलॉजी के लिए क्या है। और अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो सेम है, fifty percent securing a minimum of fifty percent marks in aggregate including except those subjects where only pass marks are required and which do not contribute to the total in the final degree. जैसे कि स्पोर्ट्स वगैरह का कई बार एग्जामिनेशन कुछ ना कुछ ऐसा होता है, फिजिकल एजुकेशन का, रिकॉग्नाइज इंडियन और फॉरेन यूनिवर्सिटी। काफ़ी अलग अलग सब्जेक्ट्स में अलग अलग तरीके की Eligibility है, you can check. Faculty of visual arts, यहाँ पे अलग अलग प्रकार के कोर्सेज आपको जो है देखने को मिल जाते हैं। ये आपकी BHU counselling कोड्स हैं। तो बेसिकली BHU counselling कोड्स क्या होता है, डीयू का भी प्रोसेस कुछ इसी प्रकार से होता है। डीयू का आपका खुद का जो है पोर्टल है सीएसएस, उसके अंतर्गत आपको काउंसलिंग प्रोसेस के लिए अप्लाई करना होता है। वो सब कुछ आपको अपकमिंग वीडियो में बताऊंगी। तो BHU में भी कुछ इसी प्रकार से आपको काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना होता है। ये आपका जो है फैकल्टी इंस्टीट्यूट है और ये आपका काउंसलिंग कोड है कि किस किस के अंतर्गत आपको काउंसलिंग करवानी है। ये सब कुछ आप लोग जो है पर्टिकुलर बुलेटिन से देख सकते हैं। Then यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज ऐसे भी हो सकते हैं जिसके लिए टेस्ट ज़रूरी है, जैसे कि फिजिकल एजुकेशन में हो सकता है, म्यूज़िक में हो सकता है, आर्ट्स में हो सकता है, डांस में हो सकता है। उसकी क्राइटेरिया आपको जो है चेक ही करना पड़ेगा। Then these are the reservation policy, ये तो I guess आप सभी को ज़्यादातर पता ही होगी। उसके बाद अगर हम बात करें उसके बाद अगर हम बात करें तो ये है आपका पूरा का पूरा फीस स्ट्रक्चर। आपको अगर एक ही जगह पे देखना है कि हॉस्टल फीस कितनी होती है मैम, तो अराउंड फोर थाउजेंड के करीब आपकी जो है सारी की सारी हॉस्टल फीस होती है। तो अगर हम एक ब्रीफ में बात कर लें, अगर हम ब्रीफ में बात कर लें कि पूरा एडमिशन कैसे मिलता है, तो सबसे पहले you need to give CUET exam.
सबसे पहले you need to give CUET exam, ठीक है, देन अप्लाई ऑन पोर्टल। जब आपका CUET PG एग्जाम के बाद स्कोर आ जाएगा, स्कोर आ जाएगा, then you have to apply on portal. Portal के बाद आपको पार्टिसिपेट करना होगा काउंसलिंग प्रोसेस के अंतर्गत, जिसमें ज़्यादातर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। क्या होता है आपका? डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। तो basically counselling counselling process is nothing. Counselling process के अंतर्गत आपको अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराने होते हैं, आपको अपनी प्रेफरेंसेस देनी होती हैं। जैसे कि अभी आपने देखा कि हम चार कॉलेजेस यहाँ पे ऑफर कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस, चारों को आपको प्रेफरेंस देना होगा। सेम विद डीयू, आपको डीयू में कॉलेजेस को प्रेफरेंस देना होता है और प्रोबेबली आपका अगर स्कोर फर्स्ट प्रेफरेंस से मैच होता है तो फर्स्ट ही आपको दे दिया जाता है। तो प्ले स्मार्टली, आपको अपने स्कोर के अकॉर्डिंग ही प्रेफरेंस को ध्यान देना है। So this is the process. और अल्टीमेटली आपका जो है आ, सारा का सारा चीज़ें अपडेट आपकी पोर्टल पे ही आती रहेंगी कि आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हुए हैं नहीं हुए हैं, कोई दिक्कत परेशानी इसके अंतर्गत आ रही है, तो सारी चीज़ें आपकी जो है पोर्टल पे ही रहती हैं। सो आप सभी को अपना पोर्टल जो है बार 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 जो है चेक करते रहना पड़ेगा, ठीक है। So that's it for today. I hope आप लोगों को प्रोसेस थोड़ा समझ में आया होगा, थोड़ा स्टेप्स समझ में आए होंगे कि पूरा मैंने आप लोगों को क्या बताया है। और अपने पर्टिकुलर कोर्स के लिए अगर आपको जानना है तो आप पूरा बुलेटिन भी डाउनलोड कर सकते हैं। So thank you for watching and please subscribe to the channel.